नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे और वक्त की बड़ी खबर आ रही है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में Mumbai Police ने आज Nawab Malik की पोल खोली है। आपको बता दें कि कॉर्डेलिया क्रूज मामले में आज Mumbai Police ने एक बड़ा बयान जारी किया, जिसमें Mumbai Police ने कहा कि हम अभी तक 20 लोगों से अभी पूछताछ कर चुके हैं और जो एलिगेशन लगाए गए थे फिरौती को लेकर, उसके खिलाफ हमें एक भी सबूत नहीं मिला है और आगे की जांच अगली सुनवाई के बाद की जाएगी, यानी कि अगला जो फैसला आएगा उसके बाद अब Mumbai Police फिर से जांच करेगी एलिगेशंस को लेकर जो Nawab Malik के द्वारा और Prabhakar Sail के द्वारा मोहित काम्बोज और sameer wankhede के ऊपर लगाए गए थे। यानी कि आज Nawab Malik का पर्दाफाश हो चुका है और साथ ही पर्दाफाश हो चुका है Prabhakar Sail का। इन दो लोगों ने sameer wankhede और भारतीय यानी कि मोहित काम्बोज के ऊपर काफी ज्यादा गंभीर आरोप लगाए थे और ये कहा था कि फिरौती का मामला है, शाहरुख खान के बेटे को गिरफ्तार किया और इसी बीच Prabhakar Sail ने कहा कि sameer wankhede ने फिरौती ली थी और यहीं पर Nawab Malik ने फंसाने का प्रयास किया था मोहित काम्बोज को और कहा था कि मोहित काम्बोज के साले को गिरफ्तार किया गया था क्योंकि वो उनका साला था, BJP का नेता था, तो इसीलिए छोड़ दिया गया था। पर आज उन सारी चीजों को लेकर वो Mumbai Police जो हमेशा उद्धव सरकार के कहने पर काम करती है, पर आज उस पुलिस यानी कि Mumbai Police को भी कोई जांच, कोई भी सबूत नहीं मिला है और इस बात की जानकारी भी Mumbai Police ने दी है। आपको बता दें कि इसी एसआईटी का गठन किया गया था Nawab Malik के एलिगेशंस के बाद और आज पर्दाफाश हो चुका है Nawab Malik का और अब मुश्किलें भी बढ़ने वाली हैं Nawab Malik की, क्योंकि जहां एक तरफ बड़ा बयान दिया है Mumbai Police ने तो वहीं दूसरी तरफ मोहित काम्बोज ने भी निशाना साधा है Nawab Malik के ऊपर कि Nawab Malik ने जिस तरीके से मेरे ऊपर और sameer wankhede के ऊपर एलिगेशन लगाए थे, इसको लेकर आज कोई भी सबूत जो है वो Mumbai Police के लिए नहीं मिला। साथ ही मोहित काम्बोज ने धन्यवाद भी किया Mumbai Police का कि Mumbai Police ने काफी अच्छी तरीके से काम किया और आज भी अगर उन्हें सबूत नहीं मिला, यानी कि ये बात सत्य साबित होती है कि किस तरीके से फंसाने का प्रयास कर रहे थे Nawab Malik मोहित काम्बोज को। साथ ही मोहित काम्बोज ने कहा है कि uddhav thackeray को कड़ा एक्शन लेना चाहिए Nawab Malik के ऊपर, जिस तरीके से वो हर व्यक्ति के ऊपर झूठा एलिगेशन लगाते हैं। आज Mumbai Police के पास कोई सबूत नहीं है, पर Nawab Malik के पास हर वो सबूत था। Nawab Malik हर दूसरे दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके BJP के नेताओं को घेरने का प्रयास कर रहे थे और sameer wankhede को लेकर तो हर दूसरे दिन उनकी तरफ से धमकी दी जा रही थी कि इसे जेल में डाल दिया जाएगा। और एलिगेशन को लेकर जिस तरीके से बातें सामने आई, Prabhakar Sail जिसका शुरुआत में कोई नाम नहीं था और तेईस चौबीस दिन बाद अचानक से Prabhakar Sail ने आकर ये कहा कि sameer wankhede ने जो है वो फिरौती ली है। पूजा ददलानी शाहरुख खान की मैनेजर से अब जो आरोप लगाए जा रहे थे अब वो पूरी तरीके से झूठे साबित होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि Mumbai Police का ये बयान काफी ज्यादा मायने रखता है कि उन्हें कोई भी सबूत और अभी तक कोई जो केस है वो अभी तक दर्ज नहीं हुआ है, यानी कि मुश्किलें बढ़ने वाली हैं अब Nawab Malik की, क्योंकि जहां एक के बाद एक डेफेमेशन का केस मोहित भारतीय ने कोर्ट में डाल रखा है Nawab Malik को लेकर, तो वहीं Nawab Malik के पास आज कोई भी पत्ता नहीं है खेलने के लिए। जिस तरीके से उन्होंने पिछले नब्बे दिनों में हर व्यक्ति को, उस व्यक्ति को टारगेट किया जिन्होंने Nawab Malik को लेकर सच्चाई जनता के सामने रखी, चाहे फिर वो मोहित काम्बोज हो या फिर sameer wankhede, जो लगातार महाराष्ट्र से ड्रग की गंदगी को साफ करने का काम कर रहे थे, रेड डाल रहे थे। और इसी बीच BJP नेता मोहित काम्बोज ने भी Nawab Malik को लेकर काफी ज्यादा बड़े खुलासे किए, चाहे फिर वो उनकी संपत्ति को लेकर हो या फिर महाराष्ट्र में बैठे हुए ड्रग माफियाओं को लेकर हो। जिस तरीके से Nawab Malik उन ड्रग माफियाओं को बचाने का प्रयास कर रहे थे, आज अगर एक के बाद एक बड़ा झटका लग रहा है तो सिर्फ Nawab Malik के लिए लग रहा है, क्योंकि इससे पहले कोर्ट ने भी Nawab Malik को फटकार लगाई थी कि अगर आपके पास कोई प्रूफ है तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की मत कीजिए, आप सोशल मीडिया पर उसे मत डालिए, लीगल लड़ाई लड़िए और कोर्ट में आकर चीजों को पेश करिए। और ना ही तो Nawab Malik ने कोर्ट में चीजों को पेश किया और ये तक कहा गया कि Mumbai Police की एक एसआईटी का गठन करना चाहिए जो इस पूरे के पूरे मामले की जांच करे। और एसआईटी का गठन करने के बाद यानी कि Mumbai Police के अधिकारियों की एक टीम बनाई गई जो कि इस पूरे मामले की जांच करे, और आज उस टीम के हाथ भी कुछ नहीं लगा है। वो टीम भी आज Mumbai Police की तरफ से जानकारी दी गई है कि उन्हें कुछ नहीं मिला है। अब बड़ी मुश्किलें Nawab Malik की बढ़ेंगी, क्योंकि जहां एक तरफ उनका पर्दाफाश हो चुका है, लगातार लोग अब Nawab Malik को लेकर सवाल उठा रहे हैं और Nawab Malik को लेकर मोहित काम्बोज का तो ये भी कहना है कि इनके ऊपर कोई सख्त एक्शन लेना चाहिए उद्धव सरकार को, यानी कि उद्धव सरकार में बैठे हुए मंत्री किसी भी व्यक्ति पर झूठा आरोप लगाते हैं जो कि सही नहीं है। बिना प्रूफों के किसी भी व्यक्ति की आजादी या फिर किसी भी चीज को लेकर इस तरीके से करना ठीक नहीं है। और इस बीच आपको यह भी बता दें कि Nawab Malik जिस तरीके से आरोप उन्होंने sameer wankhede को लेकर लगाए हैं और इन्हीं झूठे आरोपों को लेकर Nawab Malik पहले भी माफी मांग चुके हैं। तो अब सवाल अब सवाल ये भी खड़ा हो रहा है कि Nawab Malik जिस तरीके से लोगों के ऊपर आरोप लगा रहे थे, अब उनके ऊपर Mumbai Police को कोई एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति एक एनसीबी के जोनल डायरेक्टर के अगर वो महाराष्ट्र में लगातार इतना ज्यादा अच्छा काम कर रहे थे, उसके बावजूद भी Nawab Malik के Nawab Malik ने sameer wankhede के साथ साथ BJP के नेताओं को टारगेट किया। और अब मोहित काम्बोज ने भी Nawab Malik को लेकर काफी ज्यादा पर्दाफाश किए कि किस तरीके से Nawab Malik अपने धन दौलत को छुपा कर रखते हैं और किस तरीके से वो कबाड़ के धंधे से आज इतने ज्यादा अरबपति बन गए हैं और एक कभी सौ करोड़ तो कभी उससे ज्यादा का मानहानि का केस Nawab Malik के ऊपर डाला गया। अब देखना यह होगा कि जिस तरीके से झूठे आरोप Nawab Malik दिन प्रतिदिन किसी न किसी व्यक्ति पर लगाते हैं, आज Mumbai Police ने भी पर्दाफाश कर दिया है कि उन्हें कुछ नहीं मिला है।
आगे की जांच बाद में होगी। तो क्या uddhav thackeray Nawab Malik के ऊपर एक्शन लेंगे? अगर हम uddhav thackeray की पहले की स्टेटमेंट भी देखें तो जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं वो पहले ही कह चुके हैं कि Nawab Malik जो बयान दे रहे हैं, और या फिर शरद पवार ने भी कहा था कि Nawab Malik जिस तरीके से आए दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ये सही कर रहे हैं, ये एनसीबी यानी कि जो एजेंसियां हैं उनके असली चेहरे को सामने ला रहे हैं, यानी कि महाराष्ट्र की सरकार में बैठे हुए मंत्रियों को किसी न किसी चीज का तो डर है और इसीलिए लगातार वो कभी ऑफिसर्स को लेकर तो कभी BJP के नेताओं को लेकर झूठे एलिगेशन लगा रहे हैं। मोहित काम्बोज की तरफ से भी कहा गया है कि आज अगर कोई एलिगेशन उनके ऊपर जो लगाए गए आज उसको लेकर कोई प्रूफ नहीं मिला है। Mumbai Police यानी कि जो एसआईटी का गठन किया गया था, Mumbai के पुलिस अधिकारियों ने जांच की, आज उन्हें कोई भी सबूत नहीं मिला है। तो ये सत्य की जीत हुई है और बड़ी हार हुई है Nawab Malik की, जो लगातार अपने झूठों के बलबूते पर जीतने का प्रयास कर रहे थे, अपने दामाद को बचाने का प्रयास कर रहे थे और ये सिद्ध करने का प्रयास कर रहे थे कि एनसीबी के द्वारा जो कार्रवाई हो रही है वो झूठी है और शाहरुख खान का बेटा जो गिरफ्तार हुआ था वो आ, किसी फिरौती के चलते हुआ था। और आज अगर Mumbai Police की बात की जाए तो Mumbai Police के हाथ एक भी सबूत नहीं लगा है। आपको बता दें कि Mumbai Police वही है जो लगातार महाराष्ट्र सरकार उसकी तारीफ करती है, और चाहे फिर वो ड्रग का मामला हो या फिर तमाम और चीज हो, महाराष्ट्र सरकार हमेशा ही रिकमेंड करती है कि Mumbai Police ही जांच करेगी, चाहे फिर वो सुशांत सिंह राजपूत का मामला हो या फिर या फिर पालघर में हुई लिंचिंग या तमाम ऐसे घटनाएं जो महाराष्ट्र में हुई हैं उसको लेकर महाराष्ट्र सरकार हमेशा यही कहती है कि Mumbai Police को जांच दी जाए। और आज Mumbai Police ने ही पोल खोल दी है Nawab Malik की कि आज पुलिस के हाथ कोई भी सबूत नहीं मिला है फिरौती को लेकर। यानी कि अब जो बार बार पर Nawab Malik कोर्ट तक जाने की बात कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि मेरे पास एक एफिडेविट है जिसमें यह वादा किया जा रहा है कि sameer wankhede जो है वो पूजा ददलानी से पैसे ले रहे थे, किडनैप किया था उन्होंने आर्यन खान को, या फिर मोहित काम्बोज को लेकर उन्होंने टारगेट किया कि इनका साला था, ज्यादा लोगों को गिरफ्तार एनसीबी ने किया था फिर छोड़ दिया गया। आज वो सारी चीजें झूठी नजर आ रही हैं और Nawab Malik की शायद आगे चल के अब गद्दी भी जा सकती है, क्योंकि अब लगातार सवाल Nawab Malik को लेकर ही उठ रहा है, क्योंकि नवाब जहां Nawab Malik के रिश्तेदार भाइयों की गिरफ्तारी स्मगलिंग के लिए हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ उनका दामाद जो है उसके लिए भी एनसीबी पहले ही कोर्ट जाने की बात कर चुकी है। और बात अगर यहाँ पर हम Nawab Malik की करें तो वो अपने ही बिछाए जाल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जो झूठे एलिगेशन मोहित काम्बोज और sameer wankhede के ऊपर लगाए, अब वही उनके ऊपर भारी पड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अब उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है जिनको लेकर बड़े-बड़े दावे रख रहे थे Nawab Malik. और कोर्ट की तरफ से जो फटकार Nawab Malik को कई बार लगी है, इसका भी यही कारण है कि आज Nawab Malik के पास कोई भी सबूत नहीं है, बस वो अपने दामाद को बचाने के लिए ही अपनी खींच निकाल रहे थे। और अब यही चीजें जो है अब समस्याएं बढ़ाने वाली हैं Nawab Malik के लिए। और शायद अब आगे चल के जो झूठे एलिगेशन को लेकर Mumbai Police का गठन करना, सरकार को भी Nawab Malik के ऊपर कोई कड़ा एक्शन लेना चाहिए कि कोई इतने बड़े पद पर बैठा हुआ मंत्री किस तरीके से एक जोनल डायरेक्टर जो कि उन्हीं के राज्य के लिए अच्छा काम कर रहा है और वहीं पर ड्रग की जो दुनिया है, जो गंदा कारोबार है, उसे खत्म करने का लगातार प्रयास किया जा रहा, पर उसके बावजूद भी महाराष्ट्र की सरकार में बैठे हुए Nawab Malik ने सिर्फ और सिर्फ राजनीति के चलते एक तरफ sameer wankhede को टारगेट किया तो वहीं दूसरी तरफ अपने आप को बचाने के लिए लगातार मोहित काम्बोज को टारगेट किया, उनके साले को टारगेट किया। और आज सच्चाई सबके सामने है और सच्चाई को सामने लाने वाले कोई और नहीं, Mumbai Police के ही अधिकारी हैं जिन्होंने आज ये जानकारी दी है कि उन्हें पूरी जांच में कुछ नहीं मिला है। यानी कि अब मुश्किल बढ़ने वाली है Nawab Malik की। अब देखना होगा कि वो कितनी और झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Mumbai Police की बातों को भी झूठा या फिर इसे बढ़ाने का या फिर इसे इधर से उधर करने का प्रयास करते हैं। आपका इस टॉपिक पर क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।